10 सितंबर 2021 इंडियन एयरफोर्स की महिला अधिकारी, इनकी टखने में चोट लगती है, ये दर्द की दवा लेती हैं। रात होते होते ये दोस्तों संग शराब की पार्टी करती हैं। दोस्तों में महिला मित्र और पुरुष मित्र भी शामिल थे, लेकिन इनके दिए हुए बयान के मुताबिक आखिरी बार इन्हें पुरुष मित्र जो जो थे वो इन्हें ग्लास देते हैं, जिसके बाद इनका दिल मचलता है, इन्हें उल्टी होती है, महिला अधिकारी को उल्टी होती है और बेहोशी की हालत में इन्हें इनके दोस्त कमरे तक छोड़ के आते हैं। लेकिन देर रात महिला अधिकारी की कमरे में जो बेहोश हो गई थी, उनके कमरे में वो एक शख्स दाखिल होता है। ये वही शख्स था जिसने आखिरी बार इन्हें शराब दिया था। नमस्कार, क्राइम तक देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ दीपक सिंह। ये पूरा वाकया इंडियन एयरफोर्स के कोयम्बटूर ट्रेनिंग सेंटर से आया है, जहां पे महिला अधिकारी ने आरोप लगाया है कि एक पुरुष अधिकारी ने उनके साथ यौन उत्पीड़न किया है। बाकायदा इंडियन एयरफोर्स में जो मेडिकल टेस्ट हुआ वहां पे 2-finger test हुआ है उनका। आपको बता दूं, 2-finger test सुप्रीम कोर्ट द्वारा प्रतिबंधित है। ये टेस्ट किया गया कि उनके साथ रेप हुआ है या नहीं हुआ है, इसकी जांच के लिए इंडियन उनका दावा है, जो महिला अधिकारी का आरोप लगाया है इंडियन एयरफोर्स की जो मेडिकल टीम है कि वहाँ पे उनका 2-finger test किया गया है। तो दरअसल जो शख्स जो उनके कमरे में दाखिल हुआ, इनका नाम है फ़्लाइट लेफ्टिनेंट अमितेश हरमुख। तो ये बताया जाता है जब ये कमरे में दाखिल हुए और कुछ देर बाद जब ये निकल जाते हैं तो जो उनकी सहेली थी, जो महिला अधिकारी की सहेली थी, वो अगले दिन इनसे पूछती हैं कि क्या जो अमितेश आए हैं, जो फ़्लाइट लेफ्टिनेंट अमितेश आए हैं, क्या ये उनके परमिशन से उनके कमरे में दाखिल हुए थे? तो जो महिला अधिकारी जो बेहोश हो गई थी, उनका कहना है कि उन्हें इसके बारे में कोई जानकारी नहीं है। तो जो सहेली थी वो कहती है कि शायद कोई उसका गलत इंटेंशन हुआ रहा होगा जो तुम्हारे कमरे में दाखिल हुआ। जिसके बाद जो महिला सहेली और ये खुद जो महिला जिन्होंने आरोप लगाया वो अमितेश से जाके पूछती हैं, जहाँ पे अमितेश उनके बयान के मुताबिक मान लेते हैं कि हाँ उनसे गलती हुई है और जो भी कार्यवाही है उसके लिए वो तैयार हैं। बाकायदा इसका वीडियो बनाया जाता है जहां पे अमित फ़्लाइट लेफ्टिनेंट अमितेश इसको कबूलते हैं कि उन्होंने महिला का यौन उत्पीड़न किया है। लेकिन इसके बाद ही जो जांच है जिसमें दिक्कत आती है, जो महिला बताती हैं कि वीडियो और अपनी बात को लेकर जब अपनी उच्च अधिकारी को बताती हैं तो पहले तो बहुत आनाकानी की जाती है, लेकिन फिर भी वो अपने जो फैसला था उस पर अडिग रहती हैं। जिसके बाद जो मेडिकल जब जांच की, की जाती है तो वहाँ पे उनका 2-finger test होता है जो सुप्रीम कोर्ट द्वारा प्रतिबंधित है। इससे थक हार कर जब वो अपने एक और उच्च अधिकारी को बताती हैं तो जो बड़ा अफसर था वो उनसे उनकी बातों से चिढ़ जाता है, जिसके बाद वो मायूस होकर ये केस वापस ले लेती हैं। लेकिन कुछ 10 सितंबर के इस वाक़े के बाद जब वो थक हार कर जब ये केस वापस ले लेती हैं, फिर भी अपने उस पलों को याद करके ये सहम जाती थी, जो महिला अधिकारी का कहना है, तो उन्होंने 19 सितंबर को एक ऑनलाइन एफआईआर दर्ज करवाया ऑल वुमेन पुलिस में, कंप्यूटर के ऑल वुमेन पुलिस में। फिर ऑल जो इसमें जांच की गई तो पता लगा कि 26 सितंबर को ऑल वुमेन पुलिस के कंप्यूटर का ऑल वुमेन पुलिस डिपार्टमेंट ने फ़्लाइट लेफ्टिनेंट अमितेश हरमुख को अरेस्ट किया। तो वहीं एयरफोर्स का कहना है कि इसके लिए उनके पास तर्क दिया कि उनके पास इसके लिए कोर्ट है जहां पे अमितेश की कार्रवाई चलनी चाहिए। लेकिन वहीं जो कोयम्बटूर पुलिस का कहना है कि जब indian air force के अधिकारियों ने उनका साथ नहीं दिया तो महिला ने खुद कोयम्बटूर पुलिस में जाके शिकायत दर्ज करवाई, तो ये केस उनके पास रहना चाहिए। ज़्यादा खबरों के लिए देखते रहिए क्राइम तक।